बॉलिवूर्ड आक्टर अर्मान कोली ने खोया अपने छोटे भाई को रजनीश कोली उनका नाम था 44 एर्ज की उनकी एज थी कुछ health related issues उनको पिछले कुछ समय से थे जिस कारण उनकी death हुई रजनीश अर्मान से बिलकुल अलग थे जहां अर्मान बॉलिवूर्ड आक्टर तो थे ही इसके अलावा फिल्म इंडस्ट्री में उनका उटना बैटना था काफी अच्छा friend circle है उनका फिल्म इंडस्ट्री में वही रजनीश शुरुआज से ही इस glamorous दुनिया से दूर रहे हैं और लंबे समय से वह wheelchair पे थे रजनीश बॉलिवूर्ड में कहीं भी आते जाते नहीं थे और ना ही बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री में उनकी कुछ खास networking थी हाना कि गिने चुने लोगों को वह भी जानते थे जैसे कि धर्मेंद्र, मीका सिंग इनसे उनका connection था लेकिन जादा कुछ वो बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री से मतलब नहीं रखते थे क्योंकि रजनीश wheelchair पर थे इसलिए वो घर से बाहर भी कम ही निकलते थे वो अपने माता पिता के साथ घर पर ही रहते थे उनके पिता राजकुमार कोली हम सब जानते हैं कि बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री के एक बहुत बड़े फिल्मेकर है जिन्होंने नागेन, राजतिलग, जानी दुश्मन जैसी फिल्में बनाई वहीं अगर बात करें अर्मान कोली की तो अर्मान ना सिर्फ एक बिग बॉस कंटेस्टिंट रह चुके हैं बलकि उन्होंने भी जानी दुश्मन नाम के फिल्में काम किया हाला कि अर्मान कोली इतने सक्सेस्फुल आक्टर नहीं बन पाए लेकिन उसके बावजूद वो हमेशा मीडिया का हिस्सा रहे हैं अपने पर्सनल रिलेशन्शिप को लेकर अपनी गर्ल्फरेंट्स के तरफ अब्यूजिव होकर कहते हैं कि रजनीश पर उनकी पूरी फैमिली का बहुत जादा दिल अटका हुआ था क्योंकि वो वीलचेर पर थे और फैमिली उनको बहुत जादा प्यार करती थी रजनीश अर्मान के छोटे भाई थे लेकिन अर्मान उन्हें अपने बेटे की तरह ट्रीट करते थे अर्मान की लास्ट पॉपुलर फिल्म रही प्रेमरतन धन पायो और बिग बॉस के बाद वो एक हाउस होल्ड नेम हो गए